हेलो बच्चों, मैं हूं manoj nayak physics concepts Gwalior से। बच्चों, bihar board, UP board, Rajasthan board, Madhya Pradesh board के लिए ट्वेल्थ बोर्ड के लिए पूर्ण रूप से एकेडमिक क्लास, जैसा कि आपकी बहुत डिमांड थी, बहुत सारे बच्चे YouTube पर कमेंट्स करते हैं, बहुत सारे मुझे पर्सनल कॉल करते हैं, तो उन बच्चों के लिए मैंने ये ट्वेल्थ क्लास के लिए हिंदी माध्यम में खासतौर से एक सीरीज स्टार्ट की है। और बच्चों, ये आपके लिए ही तो है ही, साथ-साथ हमारे यहाँ पर जो कॉम्पिटिटिव लेवल के बैच हिंदी माध्यम में लगते हैं उनमें भी बहुत सारे बच्चे ट्वेल्थ के साथ तैयारी करते हैं। अब जो बच्चे ट्वेल्थ के साथ तैयारी जेईई मेंस की या नीट के लिए कर रहे हैं तो उनको ट्वेल्थ भी जरूरी होता है, तो ये उन बच्चों के लिए भी बहुत लाभदायक सीरीज है। तो इसी सीरीज में बच्चों, ये आज हमारा अभी तक जो हम पढ़ चुके हैं उसकी अगली क्लास है, और इस अगली क्लास में आज हम आवेशन की विधियां, मैं एक विधि समझा चुका था, तो आवेशन की विधियां हम इसमें पढ़ रहे हैं और दो विधियां और रह गई हैं। मुख्य रूप से मैंने आपको बताया था ना, तीन विधियां होती हैं, वैसे तो सात विधियां हैं, सात आठ विधियों से अपन आवेशित कर सकते हैं, लेकिन उनमें से तीन अभी फिलहाल मुख्य हैं इस चैप्टर में, बाकी के हम आगे मॉडर्न फिजिक्स में और आगे हम पढ़ेंगे। तो इसी क्रम में बच्चों हम आवेशन की विधियों में किस प्रकार से हम वस्तु को आवेशित करते हैं उसके लिए मैं आपको घर्षण समझा चुका था। अब आज जो हम पढ़ने वाले हैं बच्चों, देखो घर्षण खत्म हो गया था, ठीक है, घर्षण के द्वारा आवेशित करते हैं वो खत्म हो गया था। अब हम पढ़ते हैं बच्चों आज चालन। दूसरी विधि है चालन। कौन सी है? चालन। चालन के द्वारा किसी भी वस्तु को आवेशित करना, चालन को अंग्रेजी में कहते हैं बच्चों कंडक्शन, ठीक है। दूसरी विधि कौन सी है? कंडक्शन। तो इसको हम थोड़ा डिटेल में समझेंगे, सभी बोर्ड में ही आती है, इंपॉर्टेंट है। तो देखें बच्चों चालन क्या होती है। चालन में जैसे नाम से ही पता चल रहा है, चालन यानी कंडक्शन, यानी हमारे पास एक चालक वस्तु पहले से ही आवेशित होने चाहिए। तो पहले मैं आपको समझा देता हूं, बाद में एकेडमिक में पेपर में कैसे लिखना है वो लिखवा दूंगा, ठीक है। तो चालन में क्या होता है, एक हमारे पास एक चालक वस्तु है और ये सपोज एक गोला बना दिया मैंने, ये इंसुलेटेड स्टैंड पर ये खड़ा कर दिया गोला, और ये चालक गोला है। कौन सा है बच्चों? चालक।
चालक गोला है, ठोस हो सकता है या खोखला हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं, बस ये पहले से ही आवेशित है। अब चालक को दिया गया आवेश कहाँ रहता है? उसके पृष्ठ पर रहता है, ये आपको मालूम है पहले से ही, ठीक है ना। तो ये पृष्ठ पर मान लो धन आवेश है, आप ऋण भी मान सकते थे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, राइट। अब पहले से ही आवेशित चालक गोला लें और उसके पास में एक अनावेशित गोला रख दें। ये भी कैसा होना चाहिए? चालक ही होना चाहिए। एक चालक गोला ए लिया और उसके पास में हमने एक और चालक गोला रख दिया, ठीक है, बी। अब इन दोनों को या तो हम एक तार से जोड़ दें, ठीक है, या दोनों को आपस में टच करा दें। समझ में आ रही बात? क्या करें, या तो इन दोनों को एक चालक तार से जोड़ दें या दोनों को आपस में ही टच करा दें। ऐसा करने से जो अनावेशित गोला था, ये अनावेशित गोला था, अनावेशित गोला, अनावेशित चालक गोला, ये अनावेशित चालक गोले पर भी उसी प्रकृति का आवेश आ जाता है जिस प्रकृति के संपर्क में हमने रखा है या जिस प्रकृति के चालक के संपर्क में हमने इसको जोड़ा है, तार से जोड़ा है। तो धन से जोड़ा है तो इस पर भी कितना आवेश आएगा? धन आवेश ही आएगा, ठीक है। और इसके धनावेश में कमी हो जाएगी। ये तो अनावेशित था तो इसका तो बढ़ गया आवेश, धनावेश बढ़ गया, और इसके धनावेश में कमी आ गई, मतलब कुछ धनावेश इस पर शिफ्ट हो गया। अब ये तो कहना आसान है कि मैंने एक चालक गोले बी को, एक चालक गोले ए को जिसमें पहले से ही धनावेश था, उसको एक अनावेशित चालक गोले के संपर्क में रख दिया, टच करा के रख दिया या तार से जोड़ के रख दिया, तो थोड़ा धनावेश इस बी पर चला गया। लेकिन ये वास्तव में हुआ कैसे होगा उसकी हम बेटा बात करेंगे, ठीक है। तो क्या हुआ होगा सोच, अब इसको समझते हैं कि ऐसे कैसे हुआ होगा। तो इसको मैं मिटा देता हूं। देखिए फिर से मैं आपको यहां एक अनावेशित चालक गोला लेता हूं। आप मुझे बताओ, ये जो है आवेशित चालक गोला है धन, तो धनावेशित चालक का मतलब क्या है? इस पर इलेक्ट्रॉनों की कमी है, यही तो मतलब है ना बच्चों, इस पर इलेक्ट्रॉनों की कमी है, इसका अर्थ यह है धनावेश का। ऋणावेश, ऋणावेश का मतलब क्या होता है? अगर आपने ए को ऋणावेशित किया होता तो इलेक्ट्रॉनों की अधिकता होती, लेकिन बी गोला तो कैसा है? अनावेशित है, मतलब बी गोले पर किसी भी प्रकृति का आवेश नहीं है, यानी यहां पर ना तो इलेक्ट्रॉनों की कमी है ना इलेक्ट्रॉनों की अधिकता है, ठीक है। जितने इलेक्ट्रॉन हैं उतने ही प्रोटॉन भी अवेलेबल हैं, इसलिए ये बी अनावेशित है। लेकिन बी चूंकि चालक है तो बी में इलेक्ट्रॉन, फ्री इलेक्ट्रॉन, मुक्त इलेक्ट्रॉन अत्यधिक हैं। क्या है इसमें? मुक्त इलेक्ट्रॉन्स अधिक हैं। मुक्त इलेक्ट्रॉन बच्चों कैसे हैं? अधिक हैं, ठीक है। अब होता यह है कि जैसे ही हम तार से संपर्क करते हैं बी को या आपस में टच कराते हैं, तो चूंकि इसमें पहले वाले में इलेक्ट्रॉनों की कमी है, तो पहला आवेशित गोला अपनी इलेक्ट्रॉनों की कमी को पूरा कैसे करता है? ये बी में से कुछ मुक्त इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर कर लेता है इधर, ये इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो गए, कुछ इलेक्ट्रॉन को खींच लेता है आकर्षण के कारण, क्योंकि ये धन है वो इलेक्ट्रॉन नेगेटिव है, तो बी के कुछ इलेक्ट्रॉन मुक्त इलेक्ट्रॉन ए में आ जाते हैं। जैसे ए में आ गए तो इसके इलेक्ट्रॉन ऋण होते हैं और ये इन पे धन आवेश था, तो कुछ धन आवेश नष्ट हो जाता है, या कहें कुछ धन आवेश कैंसिल आउट हो गया क्योंकि नेगेटिव वहां पर आ गया। तो प्लस और माइनस एडिटिव होता है ना, जोड़, जोड़ा जाता है तो घट के शून्य हो गया, तो कुछ धनावेश की कमी आ जाती है। लेकिन बी में से कुछ इलेक्ट्रॉन चूंकि निकल गए थे, इसलिए बी में भी इलेक्ट्रॉनों की कमी हो जाती है, तो बी भी क्या बन जाता है बच्चों? धन आवेशित हो जाता है। ये बात क्लियर हुई? ठीक है। अब मैं यहां फाइनली मैं आपको लिख सकता हूं कि चालन में क्या हुआ होगा, तो अगली स्टेप में हम लिख ही देते हैं। अच्छा, इस पर अगर ऋण आवेश होता तो मतलब इलेक्ट्रॉनों की अधिकता होती। जरा समझो, जैसे एक यहां पर मैं एक गोला जिस पर पहले से ही मैंने ऋण आवेश करके रखा हुआ है, ये चालक गोला है, और यहां एक ये ए है और बी एक ऐसा गोला है जो अनावेशित है, दोनों को तार से जोड़ा या आपस में जोड़ दिया, तो यहां ऋण आवेश था पहले से ही, तो इसका मतलब इस पर इलेक्ट्रॉनों की अधिकता है, इस पर ना अधिकता है ना कमी है। जैसे ही जोड़ते हैं तो ये इलेक्-, ये जो अधिकता है, अधिकता मतलब जो इलेक्ट्रॉन है, अधिक इलेक्ट्रॉन, वो इस तार में से फ्लो हो जाते हैं और इस पर आ जाते हैं, किस पर? बी पर। तो बी पर इलेक्ट्रॉन थोड़े से और ज्यादा हो गए, तो इसका मतलब बी पर कैसा आ गया? ऋण। अब ये क्या लगातार फ्लो होते रहते हैं या इससे बी से ए में लगातार फ्लो होता रहता है इलेक्ट्रॉनों का? नहीं। क्या होता है बच्चों, जैसे ही इलेक्ट्रॉन बी से ए में फ्लो होते हैं या यहां ए से बी में फ्लो होते हैं, प्रवाहित होते हैं, तो एक स्थिति ऐसी आती है कि जब ए और बी का विभव समान हो जाता है, और जैसे ही विभव समान हो गया, पोटेंशियल जिसको कहते हैं, टेंथ में पढ़ा होगा, तो फिर ए और बी में या ए से बी में या बी से ए में आवेश का प्रवाह, इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह रुक जाता है। उसी तरीके से होता है बच्चों, जैसे एक दो ग्लास हैं और दोनों में पानी भरा है, एक में लेवल ऊपर है, एक में लेवल कम है, और दोनों के नीचे पाइप से जोड़ दो, तो हम देखेंगे ज्यादा लेवल वाले ग्लास से, आ, पानी कम लेवल वाले ग्लास में जाएगा, और कब तक जाता रहेगा? जब तक कि दोनों का लेवल समा, समान नहीं हो जाता। यही बात यहां होती है। आवेश के लेवल को ही हम क्या कहते हैं? विभव कहते हैं। तो यहां ए का विभव ज्यादा था, बी का विभव यहां पर क्या था? कम था। तो इलेक्ट्रॉन हमेशा क्या होते हैं? निम्न विभव से उच्च विभव की ओर जाते हैं और तब तक जाते रहते हैं जब तक कि दोनों का विभव समान नहीं होता। तो इलेक्ट्रॉन बी से ए पर गए। अब ये पहले से ही ऋण आवेशित था, तो ऋण आवेश का विभव पहले से ही कम होगा, जीरो से भी कम होगा, बी का तो जीरो क्योंकि कोई आवेश नहीं था, और एक ऋण आवेशित ऋण आवेश का विभव और कम होता है, जीरो से भी कम होता है। तो यहां भी इलेक्ट्रॉन देखो ऋण आवेश वाले गोले से बी पर गए, यानी कम विभव वाले गोले से अधिक विभव वाले गोले पर गए, और कब तक गए? जब तक कि दोनों का विभव समान नहीं हो जाता। ठीक है ना बात? अब लिखना शुरू करें। ओके, लिखिए बच्चों, चालन। चालन क्या होती है उसको हम लिखते हैं, चालन विधि, या इसको क्या कहते हो अंग्रेजी में? कंडक्शन। ठीक है, आप मेरे साथ लिख सकते हैं कंडक्शन। इसमें क्या होता है, जब एक आवेशित, पहले से ही आवेशित चालक वस्तु के संपर्क में, वस्तु के संपर्क में एक अनावेशित, जिस पर कोई आवेश नहीं है, एक अनावेशित चालक वस्तु रखते हैं। संपर्क में रखने का मतलब उसको टच करा के रखना या तार से जोड़ना। आवेशित, अनावेशित चालक वस्तु रखते हैं तो अनावेशित, आप भी लिखते चलिए, अनावेशित चालक पर उसी प्रकृति का आवेश आता है, पर उसी प्रकृति का आवेश आता है। ठीक है ना बच्चों? किस प्रकृति का? जिसके संपर्क में वस्तु रखी है, जिस के संपर्क में वस्तु रखी है। ठीक है, धन के संपर्क में रखी है तो धन आएगा, ऋण के संपर्क में रखी है तो ऋण आवेश आएगा। ठीक है ना? और दोनों वस्तुएं चालक पदार्थ की होनी चाहिए, ये इसमें महत्वपूर्ण बात है चालन में। अब बच्चों इस पर एक क्वेश्चन भी बनता है और एक फार्मूला भी बनता है, उस फार्मूले को देखें जरा। ठीक है, चलो स्टार्ट करें। ये तो समझ गए ना? चलिए अगली स्लाइड में हम, या यहीं पर मैं लिखता हूं। देखो एक बहुत महत्वपूर्ण फार्मूला न्यूमेरिकल प्रॉब्लम के लिए फार्मूला डिराइव करते हैं चालन के लिए।
चलिए अगली स्लाइड में कर लेते हैं, ठीक है। देखिए हमारे पास दो गोले हैं बच्चों, इसको एक कुचालक स्टैंड पर खड़ा कर दिया गोले ए को, और एक गोला है बी, उसको भी हमने एक कुचालक स्टैंड पर खड़ा कर दिया बी, ठीक है। अब ए की जो त्रिज्या है वो आर वन है और बी की त्रिज्या कितनी है बच्चों, are to है। ए को आवेश दिया हमने Q1, B को, बी को भी आवेश दे दिया Q2। अब यहां पर क्या कर रहे हैं, ए और बी दोनों पर कुछ ना कुछ आवेश दे दिए, ठीक है। दूसरा अनावेशित भी हो सकता है, लेकिन मैंने दोनों पर Q1 Q2 आवेश दे दिए, ध्यान से सुनना। और दोनों को अब मैं एक तार से जोड़ देता हूं, ठीक है। आप दिमाग में रखो वही ग्लास वाला कॉन्सेप्ट कि एक ए ग्लास है, बगल में एक दूसरा बी ग्लास है, दोनों में पानी भरा हुआ है, एक का लेवल हाई है, एक का लेवल कम है, दोनों को एक पाइप से जोड़ा तो कौन से ग्लास से पानी कौन से ग्लास में जाएगा आप बिल्कुल अच्छी तरह बता पाएंगे कि जिसमें लेवल ज्यादा होगा वहां से पानी कम लेवल वाले आ, ग्लास में जाएगा। कब तक जाता रहेगा? जब तक कि दोनों का लेवल समान नहीं हो जाता, ठीक है ना बच्चों। तो ऐसा ही इसमें होता है कि एक Q1 आवेश है और Q1 आवेश का जो लेवल है वो सपोज V1 है। आवेश के लेवल को विभव कहते हैं, तो Q1 का विभव है V1। ये दूसरे गोले पर आवेश Q2 भरा हुआ है और इसका विभव है V2। V2 V1 समझो क्या है ये, ये है बच्चों आवेश के लेवल, आवेश के जैसे पानी का लेवल होता है, ठीक है। अब जब तार से जोड़ देंगे तो क्या होगा, यहां लिख देते हैं तार से जोड़ने के बाद, ठीक है। अब तार से जोड़ने के बाद एक एक पॉइंट समझते हैं। नंबर एक, तार से जोड़ दें या पहले ना जोड़ें तो होता यह है कि बच्चों आवेश तो संरक्षित रहता है, तो आवेश संरक्षण से, आवेश संरक्षण क्या कहता है कि अगर दो गोले हैं, दोनों गोलों को मिला के एक हमारे पास सिस्टम बन रहा है, निकाय बन रहा है, तो निकाय का कुल आवेश कैसा रहता है, नियत रहता है। मतलब तार से जोड़ने के पहले आवेश और तार से जोड़ने के बाद कुल आवेश कैसा होगा, नियत होगा। तो तार से जोड़ने के पहले कितना आवेश है, Q1 और Q2, तो ये हो जाएगा Q1 plus Q2, ठीक है, कुल आवेश तो यही हुआ। तार से जोड़ने के बाद मान लो इस पर आवेश आ गया नया Q1 dash और इस पर नया आवेश आ गया Q2 dash, ये जोड़ने के बाद आया, ठीक है। तो अब कुल आवेश कितना हुआ, Q1 dash plus Q2 dash, यही होगा। तो इसका मतलब तार से जोड़ने के पहले और तार से जोड़ने के बाद दोनों आवेशों के मान कैसे होंगे, कुल आवेशों के मान समान होंगे। ये पहला पॉइंट है आवेश संरक्षण। अब बच्चों दूसरा पॉइंट आ जाओ, ठीक है।
अब जब तार से जोड़ दिया तो क्या होगा बताओ? मान लो कि V1 का मान V2 से ज्यादा है। क्या मान लिया हमने कि पहला जो गोला है उसका स्तर या उसका विभव बड़ा है V2 से, ठीक है, शुरुआत में। तो गोले A से धनावेश B तक जाएगा। धनावेश हमेशा, ध्यान रखिए, धनावेश हमेशा उच्च विभव से निम्न विभव की ओर जाता है। ऋण आवेश उल्टा होता है, निम्न विभव से उच्च विभव की ओर जाते हैं। ये याद कर लो, यहां पर लिख दूं मैं, धनावेश, धन यानी पॉजिटिव, ये पॉजिटिव है, पॉजिटिव आवेश कहां से कहां प्रवाहित होता है बच्चों? धनावेश उच्च विभव से निम्न विभव की ओर जाता है या प्रवाहित होता है, ठीक है ना बच्चों। और दूसरा पॉइंट क्या होगा, ऋण आवेश कहां जाता है? ऋण आवेश निम्न विभव से उच्च, उल्टा होता है, उच्च विभव तक जाता है, ठीक है। और कब तक जाता रहता है? जब तक कि विभव समान नहीं हो जाता। तो यही बात यहां लिख रहे हैं कि अब देखो कि जो आवेश होता है ना, आवेश गोले के आकार पर भी निर्भर करता है। गोले का आकार अगर ज्यादा होगा तो उसमें ज्यादा आवेश की मात्रा आ सकती है। तो इसका मतलब जो आवेश का मान है क्यू डैश, वो समानुपाती क्या होगी? त्रिज्या, यानी गोले की त्रिज्या, ठीक है। ये समझ गए। समानुपाती का मतलब अगर त्रिज्या ज्यादा होगी, बड़ा गोला होगा तो उस पर ज्यादा आवेश आ सकता है। अब आ जाओ, इसी को हम ऐसे बनाएं। मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं, अनुपात समानुपात का नियम पढ़ा है ना आपने छठवें सातवें में, क्या पढ़ा है? इसको ऐसा लिख सकते हैं क्यू टू डैश बटे क्यू वन डैश बराबर, इधर क्या करना पड़ेगा बच्चों, are to बटे आर वन. यही होता है अनुपात समानुपात का नियम कि क्यू टू बटे क्यू वन करें तो इधर are to बटे आर वन, सब जानते हैं ना, छठवें में पढ़ते हैं इसको। अब एक काम करो, दोनों तरफ एक जोड़ दो, क्यू फार्मूला बना रहे हैं ना, तो एक जोड़ दो, क्यू टू डैश बटे Q one dash plus one, इधर भी जोड़ दो R plus one, R two बटे आर वन प्लस वन, जोड़ा तो जोड़ने पर देखो बच्चों क्या आया, जोड़ने पर आया, देखना इधर Q two dash plus Q one dash बटे एलसीएम ले लिया ना, क्यू वन डैश बराबर, इधर भी एलसीएम ले लो आर वन, ये हो जाएगा R two plus R one. अब ये जो Q two dash plus Q one dash है, ये कुल आवेश है, Q one dash plus Q two dash, इधर Q one plus Q two, कुल आवेश को कैपिटल क्यू मान लें, ये कौन सा हो गया, ये कुल आवेश। कुल आवेश किसका जोड़ होगा, Q1 dash plus Q2 dash का या Q1 प्लस Q2 का। तो ये जो Q2 dash plus Q1 dash है, इसकी जगह पर क्या लिख सकते हैं? कुल आवेश। कुल आवेश कितना? Q बटे Q1 dash. Q1 dash क्या है? तार से जोड़ने के बाद पहले वाले गोले पर आया हुआ नया आवेश बराबर क्या हुआ बच्चों? R2 प्लस R1 को ऐसा लिख सकते हैं, R1 प्लस R2, कोई दिक्कत नहीं, बटे R1। ठीक है, अब इससे मैं निकालना चाहता हूं Q1 डैश का मान, तो बताओ Q1 डैश का मान कितना आएगा? Q1 डैश का मान कितना आएगा, यहां से निकालो। तो ये आएगा Q1 डैश का मान, R1 को इधर ले जाओ और इससे भाग दे दो, तो R1 बटे, ध्यान देना, R1 प्लस R2 गुणा कितना Q, ये सूत्र बन गया। क्या बन गया बच्चों? ये फॉर्मूला बन गया Q1 डैश बराबर R1 बटे R1 plus R2 into Q। ये कौन सा सूत्र है कि पहले गोले पर तार से जोड़ने के बाद नया आवेश कितना आया, ये अगर कोई पूछे तो वो आएगा Q1 डैश बराबर R1 बटे R1 plus R2 into Q। अब अगर कोई पूछे कि दूसरे गोले पर कितना आएगा Q2 डैश, तो इसी को देखते हुए बना सकते हैं। Q1 डैश ले रहे थे तो R1 आया था, Q2 डैश लेंगे तो क्या आएगा? R2 आएगा बटे R1 प्लस R2 गुणा कुल आवेश। ठीक है, तो समानुपात अनुपात के नियम से हम ये सिंपल निकाल सकते हैं Q1 डैश और Q2 डैश। क्लियर हो गया बच्चा? तो ये इतने इन फार्मूले पर आधारित सवाल पूछते हैं। ठीक है, तो कैसे सवाल पूछते हैं वो सवाल मैं आपको बताता हूं। चालन विधि पर यही सूत्र बनता है। जैसे ये आपने कॉपी कर लिया होगा, जिन्होंने नहीं कॉपी कर पाया है बाद में कर लेना। ठीक है, इसको स्क्रीन पॉज करके आप कॉपी कर सकते हैं, अदरवाइज मेरे साथ साथ कर लिया है तो मैं समय आपको और दे देता हूं, चाहो तो एक आधे मिनट का, तब तक कॉपी कर लीजिए आप, करो फटाफट। तो बच्चों यहां पर ऐसा हुआ, अब अपन आगे बढ़ते हैं। ठीक है, और एक सवाल मैं आपको करवाता हूं, अभी जो पढ़ा है ना उसी पर आधारित। लिखो, दो आवेशित चालक गोले, दोनों आवेशित चालक गोले हैं, दो आवेशित चालक गोले जिन पर, एक मिनट, जिन पर आवेश क्रमशः 40 माइक्रोकूलाम एवं 80 माइक्रोकूलाम है। ठीक है, दो आवेशित गोले हैं जिन पर, दो आवेशित गोले ए और बी मान लो, ए और बी हैं, जिन पर आवेश क्रमशः 40 माइक्रोकूलाम और कितना है, 80 माइक्रोकूलाम है। ठीक है, जिनकी त्रिज्याएं, जिनकी त्रिज्याएं 2 सेंटीमीटर एवं 3 सेंटीमीटर है। ठीक है, मतलब ए की होगी 2 और बी की होगी 3 सेंटीमीटर। इन्हें एक चालक तार से जोड़ दिया जाए। क्या किया इसको अपन ने, एक चालक तार से जोड़ दिया। तो कितना आवेश, कितना आवेश एक गोले से दूसरे गोले पर, दूसरे गोले पर प्रवाहित होगा। अब यहां बच्चों बहुत महत्वपूर्ण बात यह है कि उसने यह नहीं पूछा कि पहले गोले पर या दूसरे गोले पर कितना बचेगा, वो पूछ रहा है कितना प्रवाहित होगा, लेकिन हमें निकालना तो यही पड़ेगा कितना बचेगा। देखो सॉल्व करें, पहले मैं आंकड़े लिख दूं इसके। गोला ए है, गोले ए पर आवेश क्यू ए बराबर कितना है, 40 माइक्रोकूलाम। गोला बी, इस पर आवेश कितना है बोलो, 80 माइक्रोकूलाम। ठीक है, ये अपने को दिया है। गोले ए की त्रिज्या आर ए कितनी है, 2 सेंटीमीटर। गोले बी की त्रिज्या कितनी है, 3 सेंटीमीटर। ठीक है ना बच्चों, अब हम क्या करें, अब हम ये करें बोलो कि पहले गोले पर कितना आवेश बचेगा वो निकाल लें। तो पहले गोले पर बचा या नया आवेश, बचा या इसको कह लो नया आवेश, तार से जोड़ देंगे तो नया आवेश आएगा। नया आवेश क्या मानेंगे उसको, क्यू ए डैश। ठीक है, क्या सूत्र था जल्दी से बताओ, आर वन बटे R one plus R two into कुल आवेश। तो आर वन कितना, R A, R A, R one plus R two कितना, R A plus R B, कुल आवेश कितना, क्यू। रख दें इसमें मान बच्चों, चलो रखते हैं। आर ए का मान कितना, 2, R A plus R B दो प्लस तीन, ऊपर भी सेंटीमीटर नीचे, नीचे भी सेंटीमीटर, तो बदलने की आवश्यकता नहीं। क्यू यानी कुल आवेश, कुल आवेश यानी इन दोनों का जोड़ 80 और 40 कितने हो गए बच्चों, 120 माइक्रोकूलाम। ठीक है, इसको काट लें, 2 और 3 5 हो गए, और ये हो गए बच्चों 5, कितने हो गए, 24, 24 दूनी 48, तो 48 माइक्रोकूलाम आया क्यू ए डैश। क्या यही उत्तर है बच्चों? बोलो। बिल्कुल नहीं। ये क्यू ए डैश तो वो आवेश है जो नया आवेश है, कितना प्रवाहित हो गया हमें तो ये निकालना था। तो कितना प्रवाहित हुआ? देखो पहले ए पर कितना आवेश था? 40, अब नया कितना आ गया उसी ए पर? 48, तो यानी 8 एक्स्ट्रा आ गया। तो वो 8 एक्स्ट्रा कहां से आया होगा? वो तार में से फ्लो होके आया होगा। तो कहां से आया होगा? वो दूसरे गोले से आया होगा। ठीक है, तो हम क्या कहेंगे कि समझ रहे हैं ना, देखो यहां लिख देता हूं, पहले ए पर कितना था? 40 माइक्रोकूलाम है, बाद में कितना आया तार से जोड़ने के बाद? क्यू ए डैश बराबर कितना आया? 48 माइक्रोकूलाम हो गया नया। अब 8 एक्स्ट्रा बढ़ गया तो 8 ही तो प्रवाहित माना जाएगा, और वो कहां से प्रवाहित होगा? दूसरे से पहले में, यानी बी से ए में, अर्थात बी से ए में कितना प्रवाहित माना गया? 8, 8 माइक्रोकूलाम प्रवाहित होगा। तो हमारा उत्तर होगा बच्चों 8 माइक्रोकूलाम बी से ए की ओर। समझ गए ना, 8 माइक्रोकूलाम बी से ए की ओर। तो ये होती है बच्चों चालक विधि, चालन विधि। चालन में हम किस प्रकार से एक वस्तु को आवेशित कर सकते हैं, ठीक है ना। चलिए अब हम एक विधि और देखेंगे इसमें बच्चों, आगे बढ़ते हैं, और वो है प्रेरण विधि। कौन सी विधि? प्रेरण विधि, ठीक है, प्रेरण विधि। इसको कहते हैं इंडक्शन मेथड हिंदी में, इंडक्शन, अंग्रेजी में प्रेरण, सॉरी अंग्रेजी में इंडक्शन और हिंदी में प्रेरण, इंडक्शन मेथड। इंडक्शन मेथड, प्रेरण विधि। अब प्रेरण विधि से कैसे आवेशित करते हैं अभी मैं थोड़ा आपको समझा दूं, फिर हम डिटेल में और बात करेंगे आगे। तो बच्चों इसमें क्या होता है, जैसे ये हमारे पास एक वस्तु है ए, और इस वस्तु ए को चलो गोलाकार वस्तु मान लें, अभी पहले भी गोलाकार ही मानी थी, तो ये गोला, ये कोई गोलाकार, एक मिनट, ये कोई बच्चों हमारे पास एक गोलाकार वस्तु है, इसको कुचालक स्टैंड पर रखा हुआ है, और इस, इसको हमने कोई आवेश दिया, मान लो धन आवेश दिया।
तो धन आवेशित वस्तु है ये, ठीक है। अगर ये चालक वस्तु है तो इसके पृष्ठ पर आवेश रहेगा धन, और अगर कुचालक है तो इसके अंदर भी आवेश हो सकता है, ठीक है। इसके पास में एक और कोई वस्तु रख दी, वो किसी भी पदार्थ की हो सकती है। प्रेरण में ये जरूरी नहीं है कि चालक ही हो दोनों, किसी भी पदार्थ के हो सकते हैं। तो ये कोई वस्तु रख दी, ये ए वस्तु थी जिस पर पहले से ही धनावेश था, आप ऋण भी मान सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। बी पर कोई आवेश नहीं था। इतना तो अभी चालन जैसे ही चल रहा है। बस अब इसमें क्या करना है, प्रेरण में दोनों को तार से नहीं जोड़ना, ठीक है ना। चालन में दोनों को तार से जोड़ देते थे, इसमें दोनों को तार से आपको नहीं जोड़ना, ठीक है। सिंपल, बस पास में रख दो, बहुत दूर नहीं, बस पास में रख दो, बिना टच करे रख दो। तो बिना टच करे जब रखेंगे तो क्या होगा बच्चों, देखो सिंपल तरीका बता रहा हूं कि इसमें जो ऋण आवेश होता है, ठीक है, ऋण आवेश मतलब जो मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं, कैसे होते हैं, अगर चालक पदार्थ है तो मुक्त इलेक्ट्रॉन होंगे, कुचालक है तो धन और ऋण कहीं ना कहीं होंगे। एटम के अंदर न्यूक्लियस में धन होगा और उसके चारों ओर इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहे होंगे, तो उसमें भी ऋण और धन होंगे ही। तो ये जो धनावेश है वो अगर चालक है तो मुक्त इलेक्ट्रॉनों को, या कुचालक है तो जो सेल में इलेक्ट्रॉन्स हैं उनको अपनी ओर आकर्षित करता है। तो जब ये धनावेश इसके अंदर उपस्थित इलेक्ट्रॉनों को आवेशित करता है तो मुक्त इलेक्ट्रॉन तो इस जगह पर इकट्ठे हो जाते हैं, यहां ऐसे ये इकट्ठे हो गए बच्चों, ठीक है, यहां इकट्ठे हो गए। तो इस जगह पर, इस सतह पर क्या हो जाती है, मुक्त इलेक्ट्रॉन इकट्ठे हो गए। तो इधर दूसरी सतह पर इलेक्ट्रॉनों की कमी हो जाती है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन उधर से उठ के यहां आ गए। तो इलेक्ट्रॉन की कमी को क्या कहते हैं, धन आवेश। तो दूसरी सतह हो जाती है यहां पर ये धन आवेशित, ठीक है। तो अब बच्चों यहां से मुख्य बात आपके क्या समझ में आई, मुख्य बात समझ में आई कि ये जो यहां पर अगर ए वस्तु धन आवेशित है पहले से ही, उसके पास में एक अनावेशित वस्तु रख देते हैं, टच नहीं कराते, तो इस आवेशित वस्तु के पास वाली सतह पर विपरीत प्रकृति का आवेश प्रेरित हो जाता है। देखो धनावेश है तो धन के पास वाली पर आया ऋण, विपरीत आया कि नहीं, और दूर, दूरवर्ती सतह पर कौन सा आवेश आता है, धनावेश आ जाता है। पास वाली सतह पर विपरीत प्रकृति का और दूर दूरवर्ती सतह पर उसी प्रकृति का आवेश आ जाता है। इस घटना को कहते हैं बच्चों प्रेरण। क्या कहते हैं, प्रेरण प्रक्रिया, प्रेरण। तो इस वस्तु पर जो आवेश है वो मुख्य आवेश हम माने, जिसको स्रोत आवेश भी कहते हैं, मुख्य आवेश।
वो है सपोज कैपिटल क्यू, इसको स्रोत आवेश भी कहते हैं, स्रोत आवेश, ठीक है, मेन चार्ज। इस पर जो आया ये वाला क्यू डैश, इसको कहते हैं बच्चों प्रेरित आवेश। यहां प्रेरित हो गया ना, प्रेरित आवेश, ठीक है। और प्रेरित आवेश कितना होता है उसका एक सूत्र है बच्चों, उसका डेरिवेशन वगैरह हमारे सिलेबस में नहीं है, ये व्यवहारिक रूप में देखा गया तो वैसा एक सूत्र बना दिया। वो ये देखा गया कि क्यू डैश जो है वो कितना है। देखो अगर यहां धन है तो यहां ऋण आता है, यहां अगर ऋण होगा तो यहां धन आएगा, मतलब हमेशा विपरीत आएगा, तो विपरीत आएगा तो माइनस लगा दो यहां, ठीक है। और किसका विपरीत आएगा, ये मुख्य आवेश का विपरीत आएगा, इसलिए माइनस क्यू लगा दो। लेकिन बच्चों ऐसा नहीं होता कि जितना मुख्य आवेश है ठीक ठीक उतना ही इस पर प्रेरित आवेश होगा, ठीक है। ये हर समय ऐसा नहीं होता, कभी तो हो जाता है, चालकों में ऐसा हो जाता है, लेकिन अन्य पदार्थों में हमेशा जो मुख्य आवेश है उससे कम ही प्रेरित होता है, <coughs> ठीक है ना बच्चों, सॉरी। तो जब कम प्रेरित होता है तो इसमें गुणा करना पड़ेगा वन माइनस वन अपॉन के से। और ये के क्या है, के इस पदार्थ का एक नियतांक होता है, इस नियतांक से डिसाइड होता है कौन सा पदार्थ है ये, तो इसको परावैद्युतांक कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों, परावैद्युतांक, ठीक है। ये हर पदार्थ का अलग-अलग होता है और इसके बारे में हम डिटेल में अगले टर्म पर पढ़ेंगे, जिसमें जब मैं आवेश, दो आवेशों के मध्य बल बताऊंगा, कूलाम बल बताऊंगा, तो उसमें ये परावैद्युतांक आता है। अभी फिलहाल याद रख लें। तो के परावैद्युतांक होता है जो ये डिसाइड करता है कि ये पदार्थ कौन सा है। तो प्रेरित आवेश कितना हुआ बच्चों, रटो इसको, रट लो इसको, तो क्यू डैश बराबर कितना, minus Q bracket one minus one upon K, ठीक है। और ये जो के क्या है, के परावैद्युतांक है। अच्छा, परावैद्युतांक क्या होता है, दो तीन पदार्थों के तो आप याद कर लो, जैसे चालकों का, चालकों का के होता है अनंत, कितना होता है, इन्फिनिटी। ये चालक के लिए परावैद्युतांक अनंत होता है, ठीक है। वायु हो, निर्वात हो, इसके लिए अप्रॉक्स वन होता है, वन से छोटा नहीं होता। वायु है, निर्वात है तो के बराबर वन। पानी है, जल है, तो फिर के का मान 79 से लगा के और 80 तक, 80 81 तक हो सकता है, ठीक है ना, 81 तक जा सकता है। ये पानी कैसा है, शुद्ध पानी है, अशुद्ध पानी है, क्या उसमें इंप्योरिटी मिली है, उसके आधार पर ये 79 से 81 तक होता है। तो ये दो तीन याद कर लो, बाकी के सब एग्जाम में देता है वो। अब बच्चों सोचो, जरा दिमाग लगाओ, अगर मैं चालकों के लिए प्रेरित आवेश निकालूं, ठीक है, किसके लिए, चालक के लिए, तो कैसे निकालूंगा, दूसरे स्लाइड में करें, चलो।
देखो ये सूत्र देखा था, क्यू डैश बराबर minus Q bracket one minus one upon K, यही लिखा था हमने। प्रेरित आवेश, प्रेरित आवेश कितना आया, क्यू डैश बराबर minus Q one minus one upon K. सबसे पहले चालकों में देखें, चालकों में के कितना होता है बच्चों, अनंत। यहां के की जगह अनंत लिखो तो क्यू डैश बराबर कितना आने वाला है, minus Q one minus one upon infinity. One upon infinity कितना होगा बच्चों, वन अपॉन इन्फिनिटी होता है जीरो। तो क्यू डैश बराबर कितना आया, माइनस का क्यू, यही आया, क्यू डैश बराबर माइनस का क्यू। ठीक है, तो हमने देखा क्यू डैश का मान ठीक ठीक, यानी जो प्रेरित आवेश का मान है ठीक ठीक स्रोत आवेश के ही बराबर आया, लेकिन चिन्ह में विपरीत आया। चिन्ह में कैसा आया, विपरीत। तो हम ये कह सकते हैं कि किसी भी स्थिति में जो क्यू डैश का मान है, मान यानी परिमाण, वो हमेशा कैसा होता है, जो मुख्य आवेश होता है क्यू, उसके परिमाण से छोटा या बराबर, या तो छोटा होगा या बराबर होगा, कभी भी बड़ा नहीं हो सकता। ठीक है, ध्यान देना, ये जो क्यू डैश है इसका मान कभी भी बड़ा नहीं हो सकता, किससे, क्यू से, ये बड़ा नहीं हो सकता। क्रॉस कर दिया ना, मतलब बड़ा नहीं हो सकता, किससे, क्यू से। हमेशा मुख्य आवेश से छोटा ही होगा या बराबर होगा। बराबर किसमें होगा, चालकों में, और उससे कम अन्य पदार्थों में। ठीक है, ज्यादा तो प्रेरित हो ही नहीं सकता। अरे सिंपल सी बात है, ऐसा है बच्चों, जैसे एक दोस्त है एक, आपका बगल में तुम्हारा दोस्त है बी, अब आपके पास दस रुपए हैं तो दूसरे वाले को कितना उधार दे सकते हो, बोलो। ऐसे सिंपल तरीका है, आप या तो दस दोगे, अच्छा दोस्त है तो, चालक दोस्त है तो, और अगर अच्छा दोस्त नहीं है तो संभावना नहीं है लौटाने की, तो आप उससे दस से कम दोगे, कहोगे यार मेरे पास एक आध रुपया है तू ले जा भैया। ठीक है, तो ऐसे ही इसमें है, एक जस्ट समझने के लिए है, कोई फिजिक्स नहीं है ये, और फिजिक्स तो यही है कि प्रेरित आवेश क्या हो सकता है, मुख्य आवेश से कम या उसके बराबर, बड़ा कभी नहीं हो सकता। ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। तो यहां बच्चों ये हुई प्रेरण प्रक्रिया। अच्छा, प्रश्न उठता है, क्या प्रेरण के द्वारा हम, दो तीन पॉइंट और समझें, क्या प्रेरण के द्वारा हम दूसरी वस्तु पर कोई परमानेंट आवेश उत्पन्न कर सकते हैं क्या? जैसे अभी तो ये हुआ था, ध्यान देना, ये गोला था, ये ए था, इस पर धनावेश था, ठीक है, और हमने क्या किया था, इसके बगल में एक और गोला रख दिया किसी भी पदार्थ का, तो इस पे यहां ऋण आ गया था और यहां क्या आ गया था बच्चों, धन आ गया था। ये ऋण और धन तब तक ही रहता है जब ये बगल में हो। अगर इसको दूर ले जाके पटक दो, हटा दो इधर से, तो ये फिर से क्या हो जाती है, न्यूट्रल हो जाती है, फिर से न्यूट्रल हो जाती है, यानी फिर से उदासीन हो जाती है। ऋण धन वो चिपक जाते हैं या इधर उधर हो जाते हैं, तो क्या, क्या हो गया, न्यूट्रल हो गई, ठीक है। जो जहां इलेक्ट्रॉन पहले थे वहां आ जाते हैं तो ना कमी होती ना अधिकता होती, सब ये इनका पोलराइजेशन खत्म हो जाता है और ये फिर से न्यूट्रल हो जाती है। लेकिन क्या कोई विधि है कि इस पर हम पूर्ण धनावेश प्राप्त कर सकें या पूर्ण ऋणावेश परमानेंट प्राप्त कर सकें, इसको भी हटा लें तो? सिंपल सी विधि है, देखो दिमाग लगाओ। मैं यहाँ पर ये जो गोले हैं इनको नीचे दो पहिए लगा देता हूँ, इधर भी पहिए लगा देता हूँ और इसको ऐसे पास में रखे तो पहले प्रेरण से हमने ये उत्पन्न कर लिया। अब क्या किया, इनको आपस में टच करा दो, इनको आपस में टच करा दो। टच कराएंगे तो ये वाला ऋण, ये वाला ऋण खत्म हो जाएगा जैसे ही टच कराया तो। तो कौन सी विधि हो गई, चालन विधि। चालन विधि में इस पर भी धन और इसमें भी धन, फिर धीरे से इसको इधर खिसका दो, दोनों को अलग अलग कर लो। जैसे ही अलग अलग करोगे तो इस पर तो धन था ही और इस पर भी थोड़ा सा धन हो ही गया। तो ये एक विधि है जिसके द्वारा हम दूसरी वस्तु पर भी कौन सा धनावेश ला सकते हैं, ठीक है ना बच्चों, ऐसा किया जा सकता है। तो ये चालन के द्वारा लाया जा सकता है और एक प्रेरण प्रक्रिया भी होती है, उसके द्वारा भी हम ला सकते हैं, वो फिर मैं अभी आगे हम कभी डिस्कस करेंगे। तो बच्चों इतना कर लीजिए, ये हमने आज तीन विधियां खत्म कर ली। एक विधि पिछले टर्न पर खत्म की थी, आवेशन की विधि, घर्षण जिसको हम फ्रिक्शन कहते हैं, ठीक है, फ्रिक्शन मेथड। दूसरी हमने खत्म की है बच्चों चालन, और चालन का मैंने न्यूमेरिकल भी कराया जिसको हम कंडक्शन कहते हैं बच्चों। और तीसरा है हमारा कौन सा, इंडक्शन यानी प्रेरण। प्रेरण प्रक्रिया हमने खत्म की है, इंडक्शन, ठीक है, इंडक्शन। अब बच्चों अगले टर्न पर इन तीनों विधियों के कुछ मैं आपको क्वेश्चन दूंगा, क्वेश्चन करेंगे, ठीक है, इन्हीं के हिंदी में ही लिख दूं, क्वेश्चन तो समझते हो ना यार, प्रश्न करेंगे इन्हीं के, ठीक है, बहुत सारे प्रश्न करेंगे। और प्रश्न करने के बाद अगर समय मिलेगा, तीनों पर आधारित होंगे, घर्षण, चालन, प्रेरण, तो हम कूलाम का नियम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। आपको मैं थोड़ा सा होमवर्क दे रहा हूं। होमवर्क ये दे रहा हूं कि जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं, ठीक है, आप उसको एक एक करके एक एक वीडियो ध्यान से देखिए और आपका जो भी बोर्ड हो, आपके पास जो भी बुक हो, उसमें मिलाइए कि कितना कितना अपना हो गया, ठीक है। जो भी बुक होती है उसके पीछे भी बहुत सवाल दिए होते हैं, तो मेरी क्लासेस को देखने के बाद, मेरे क्वेश्चंस करने के बाद उन सवालों को भी आप करना प्रारंभ करिए।
जिनको, जिन बच्चों से सवाल नहीं बने, ठीक है, कोई क्वेश्चन लगा रहे हैं नहीं बन रहा है, तो उसका फोटो खींचिए और ऐप में एक चैट रूम होता है वहां पर पोस्ट कर दीजिए, ठीक है। तो जब भी मैं फ्री होऊंगा तो आपके उस प्रश्न का जवाब दूंगा, ठीक है। लेकिन ये सुविधा बच्चों उनके लिए उपलब्ध होती है जो, आ, बच्चे उस ऐप में रजिस्टर्ड होते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये हमने आज इतना पढ़ लिया। अगले टर्न पर फिर से हम नई क्लास लेके आएंगे। तब तक आप इसको चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। और हिंदी माध्यम के बच्चे हैं उनको भी बता दीजिए, ठीक है ना, आपके और दोस्तों को भी बता दीजिए, राइट, तो वो भी इसका लाभ ले पाएं, ठीक है। तो इतना रखते हैं, अगले टर्न पर फिर मिलते हैं। थैंक यू बच्चों।